वेल्कम व्यूवर्स राज के चिन में आपका अस्वागत है आज हम बनाएंगे टामाटर और आलू की बहुत सिंपल सी सबजी यह बहुत तेश्टी बनती है और यह पूरी पराटों रोटी सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है एक बार आप इसी बना करके देखें गया आपको अवश्य परसंद आएगी इसके लिए मैंने यह पांच आलू उबले हुए आलू है दो हरी मिर्च अद्रक का एक टुकड़ा और दो टमाटर कटे हुए बारी लिए हैं अब एक कड़ाई में ओयल गरम करेंगे जब और अच्छी तरह से गरम हो जाए तो इसमें आदा चमच जीरा डालेंगे और थोड़ा सा हिंग डालेंगे और इनको अच्छी तरह से तड़कने देंगे जब यह तड़क जाए तो इसमें हरी मिर्च अद्रक डालेंगे और इनको भुनने देंगे जब ये अच्छी तरह से भुन जाएं तो इसमें टमाटर डालेंगे जो हमने दो टमाटर लिये तो उनको बारिक काट लिया है और इनको गलने तक पकाएंगे जब ये अच्छी तरह से गल जाएं तब इसमें मसाले डालेंगे इसमें मैंने यहां धनिया पाउडर दो चमच दनिया पाउडर लिया है, आदा चमच हल्दी पाउडर, आदा चमच लाल मर्च पाउडर और इसमें देगी मर्च पाउडर डालेंगे, आदा चमच वे और आदा चमच करम मसाला डालेंगे, और इन सब मसालों को अच्छी तरह से मसाले के साथ भून लेंगे, टमाटरों के स करण थोड़े टुक्ले भी रहें इस तरह के समुका पेंपने और उनको अच्छी तरह से कम से कम 5 निट के लिए गैस पर भूहर लेंगे जिससे के इंको अच्छी तरह से आलू भूऍंजा बार टमाट व आलू अच्छी तरह से बुनने लाइक करें इसे कम से कम पांट से साथ मिनेट अच्छी तरह अब करें तरह बंदेंगे और अब